आज मैं आपको कुछ प्रयोग ऐसे बताता हूं जिनको यदि आप अपने व्यवहार में लाएंगे तो आप ऐसी स्थिति में आ जाएंगे कि पेट में पत्थर हजम और लक्कड़ हजम वाली स्थिति बन जाएगी। दोस्तों प्रणाम। आज आप लोगों का चेहरा देखेंगे तो आपको चेहरे पे अजीब सी उदासी नजर आएगी। चेहरे पर जो ग्लो होना चाहिए, हंसी होनी चाहिए, वह अक्सर लुप्त होती है। उसका एक सबसे बड़ा कारण है Digestion खराब होना। और आयुर्वेद में कहा भी है, सर्वे रोग मलाशरा, सब बीमारियों की जड़ पेट है। वैसे तो आयुर्वेद के हिसाब से जितनी देर हम पेशाब करने में लगाते हैं उतनी देर में हमारा पेट साफ हो जाना चाहिए। लेकिन बड़े दुख का विषय है कि आज के समय में लोग घंटों घंटों बैठे रहते हैं, उनका पेट प्रॉपर साफ नहीं होता। वैसे तो इसके बहुत से कारण हैं, इसमें सबसे बड़ा कारण है हमारा प्रॉपर नींद ना लेना। और आज एक रिसर्च और नई निकल के आई है कि लोग जो टॉयलेट के अंदर मोबाइल लेके बैठते हैं उनका प्रेशर बहुत कम होने लगता है और उनको पाइल्स इत्यादि की समस्याएं ग्रसित करती हैं। और पाइल्स का सबसे बड़ा कारण कब्ज है। जब मोबाइल लेकर के टॉयलेट में लोग बैठते हैं तो उनका ध्यान मोबाइल में ज़्यादा होता है, पेट साफ करने के प्रेशर के ऊपर कम रहता है, तो धीरे-धीरे हमारा प्रेशर खत्म होने लगता है। तो हमको एक ये जो बुरी आदत है इससे हमको बचना चाहिए। दूसरा, तला भुना जंक फूड, इसको पूर्णतया वर्जित करना चाहिए। दोस्तों जंक फूड इत्यादि हमको पेट के लिए नहीं खाना चाहिए, सिर्फ टेस्ट के लिए खाना चाहिए। टेस्ट करा, छुट्टी, हमारा टेस्ट पूरा हो गया। आज मैं आपको कुछ प्रयोग ऐसे बताता हूं जिनको यदि आप अपने व्यवहार में लाएंगे तो आप ऐसी स्थिति में आ जाएंगे कि पेट में पत्थर हजम और लक्कड़ हजम वाली स्थिति बन जाएगी। एक बीमारी जो अक्सर आज की डेट में 70% लोगों में है, जिसका नाम है fatty liver. Fatty liver यानी कि लीवर में फैट का जमाव होना। हमारे लीवर में 5% तक फैट होता है, उससे ऊपर यदि फैट आने लगे तो लीवर फैटी हो जाता है। और इसके बहुत कारण है, बहुत ज़्यादा जंक फूड, तले पदार्थ, soft drinks, pain killers, antibiotic, बहुत ज़्यादा घी चिकनाई लेना और बहुत प्रॉपर एक्सरसाइज ना होना, इसके मुख्य कारण है। सबसे पहले आज करते हैं लीवर को डिटॉक्स। लीवर हमारा डिटॉक्स होगा तो हमको भूख भी लगेगी, हमारे को खाया पिया भी हमारे शरीर में लगेगा। और ये यदि आप एक महीने कर लें तो लीवर संबंधित कैसी भी आपको बीमारियां हो, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। आप एक महीने के लिए, मैं आपसे सिर्फ एक महीना मांगता हूं, आप एक महीने के लिए गेहूं और मैदा बिल्कुल छोड़ दो।
मैदे से बनी चीज, गेहूं से बनी चीज बिल्कुल छोड़ दो, आपको यूज नहीं करनी। और पहले हफ्ते सिर्फ आपने दाल, सब्जी और फल का ही प्रयोग करना है। दालों में मूंग की दाल, अरहर की दाल और मसूर की दाल सेवन करनी है। राजमा, छोले, चने, उड़द, इनको बिल्कुल प्रयोग नहीं करना है। सब्जियां जितनी आप खा सकते हो उतनी खाओ। सब्जियों में सेंधा नमक, काली मिर्च, हींग और बहुत इच्छा हो तो थोड़ी बहुत हरी मिर्च मिला करके आप सेवन करें और जब भी भूख लगे आप ये सब्जी खाएं। साथ में सलाद का भरपूर प्रयोग करें। सलाद में खीरा, ककड़ी, गाजर, बंद गोभी इत्यादि जो आपको अच्छा लगता हो आप इसको खूब चबा चबा के खाएं। इसमें सेंधा नमक, काली मिर्च का ही प्रयोग करें, ऊपर से नींबू डाल सकते हैं। और भूख लगने के बाद जब आपको प्यास लगे तो आप मट्ठा, जिसको गोरस भी कहते हैं, घूंट घूंट भर के आप इसको पिएं। दिन में एक से दो गिलास आप इसको सेवन करें। शाम को पाँच बजे के बाद मट्ठा सेवन ना करें, तो आप देखेंगे कि आपके शरीर के अंदर परिवर्तन शुरू होने लगता है। आप एक हफ्ते के बाद चने की या जौ की रोटी प्रयोग कर सकते हैं और इस प्रयोग को आप एक महीने तक करेंगे, आपका liver detox होगा। जिन लोगों का लीवर फैटी हो वह नॉर्मल की ओर आने लगता है। तीसरा, जिन लोगों के पेट में बहुत फैट जमा हो या बहुत ज़्यादा मोटे हो, उनके शरीर से फैट धीरे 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 विदा लेने लगता है और हमारी बॉडी का डिटॉक्स बहुत अच्छा होता है। आगे के हम अपने पाचन क्रिया को दुरुस्त करना हो तो एक चूर्ण आयुर्वेद का जो बहुत प्रसिद्ध है जिसका नाम है हिंगवाष्टक चूर्ण, जिसके अंदर सौंठ, काली मिर्च, पीपली, काला जीरा, सफेद जीरा, अजवाइन, सेंधा नमक और हींग, इनसे मिला करके बनता है हमारा हिंगवाष्टक चूर्ण। पहले लोग इसको बहुत सेवन करते थे। रोटी के पहले ग्रास में इसको रख करके हम एक चम्मच लें, चबा चबा कर खा लें और ऊपर से जो हमको दाल सब्जी खानी हो उसको ले लें, तो हमारा Digestion बहुत स्ट्रांग होने लगता है। साथ ही साथ एक आयुर्वेद की बहुत ही अच्छी और प्रसिद्ध दवा है जिसका नाम है अष्टकवटी।
पहले इस दवा को हर व्यक्ति अपने घर में जरूर रखता था। अब बहुत ज़्यादा मार्केट में जो है टेस्ट के हिसाब से दवाई मिलने लगी और यह दवा थोड़ा कम हो गई, लेकिन इसने अपना असर नहीं खोया। इसका असर आज भी ज्यों का त्यों है। जो व्यक्ति एक बार अष्टकवटी को खाने लगे वह इसका दीवाना बन जाता है। पेट के लिए यह दवा बड़ी अमृत तुल्य है। हिंगवाष्टक से मिलता जुलता ही इसका फार्मूला है सौंठ, काली मिर्च, पीपली, जीरा, सेंधा नमक, हींग, लहसुन और शुद्ध गंधक, और साथ में नींबू के रस में इसकी होती है घुटाई, तब जाकर के बनती है अष्टकवटी। यदि हम नियमित रूप से भी दो दो गोली अष्टकवटी की भोजन के पश्चात लेते रहे तो हमको पेट संबंधित कोई बीमारी नहीं सताती। जिन व्यक्तियों की आंतें कमजोर हो, ये अष्टकवटी लूज मोशन हो या बहुत कॉन्स्टिपेशन हो, गैस बहुत ज़्यादा बनती हो, मरोड़ पेट में आती हो, उसके लिए बहुत अच्छा ये काम करती है। और अष्टकवटी और हिंगाष्टक में से आप इसको घर के बना लें या मार्केट से किसी प्रमाणिक फार्मेसी से या आप हमारे यहाँ से भी आप इसको मंगा सकते हैं। लीवर फैटी आज के समय में बहुत आम हो गया, लोग स्कैनिंग इत्यादि कराते हैं। मैं आपको एक छोटा सा ऐसा प्रयोग बता रहा हूं जिसको यदि आप अपने घर में करें तो आपको पता लग जाएगा कि आपका लीवर फैटी है या नहीं। आप एक दीवार के सहारे खड़े हो जाएं, आपकी एडी, आपके हिप्स और आपके कंधे बिल्कुल दीवार से मिले हुए होने चाहिए, कहीं उसमें कोई गैप नहीं होना चाहिए और स्ट्रेट हम बिल्कुल खड़े हो जाएं। उसके बाद गर्दन को, सिर्फ हमारी गर्दन झुकनी चाहिए, कंधे इसमें बिल्कुल नहीं उठने चाहिए। हम गर्दन को झुकाकर यदि पैरों को देखें, हमको यदि पूरे पंजे दिख रहे हैं तो हमारा लीवर फैटी नहीं है। यदि हमको पंजे आधे दिख रहे हैं तो हमारा लीवर फैटी है। और यदि हमको बिल्कुल भी पंजे अपने नहीं दिख रहे तो हमारी पेट की स्थिति बहुत खराब है, लीवर फैटी की ग्रेड की स्थिति ज़्यादा है। तो हमको इस स्थिति से बचने के लिए अपने पेट का जरूर ध्यान करना चाहिए। और चौथा मैं आपको एक दवाई बताता हूँ, मेदनाशक गोधनवटी। कैसा भी लीवर संबंधित समस्या हो, आंतें कमजोर हो, पीलिए की दिक्कत हो, पाइल्स की दिक्कत हो, गैस बहुत बनती हो, भूख बहुत लगती हो, बदहजमी बहुत ज़्यादा रहती हो, नैश की स्थिति हो, नॉन अल्कोहलिक सीरम हेपेटाइटिस या हेपेटाइटिस ए हो, हेपेटाइटिस बी हो, सी हो, डी हो, ई हो, इन सभी में ये बहुत अच्छा कार्य करती है।
पुनर्नवा, कुटकी, चिरायता, भुई आंवला, त्रिफला, नागरमोथा और कुटकी, ये आठ चीजें लें, एक एक किलो ले लें और इसको पानी में खूब उबाल लें। पानी में उबालने के बाद इसको छान लें। अब इसके दो तरीके हैं, कुछ लोग गोमूत्र प्रयोग करते हैं, कुछ लोग गोमूत्र प्रयोग नहीं करते। जो लोग गोमूत्र का प्रयोग करते हैं तो इसमें 40 किलो गोमूत्र देसी गाय का बछिया का हो, हम इसको डालकर धीरे धीरे उबाल लें। जब नीचे रबड़ी सी रह जाए तो उसकी 375 मिलीग्राम की गोली बना लें। और जो व्यक्ति गोमूत्र का प्रयोग नहीं करते उनको भी ये दवा लाभ करती है। जो मैंने पानी क्वाथ बताया था छान करके उसको उबाल लें। उबाल करके जब नीचे रबड़ी सी रह जाएगी तो 375 मिलीग्राम की गोली बनाकर रख लें। दिन में दो बार दो दो गोली आप पानी के साथ नियमित रूप से सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी लीवर की स्थिति हो, आंतों की स्थिति हो, स्प्लीन की दिक्कत हो, सभी में ये बहुत अच्छा कार्य करती है। हमारा खून बनने लगता है, Digestion सिस्टम हमारा बहुत स्ट्रांग होने लगता है। और भोजन के पश्चात यदि हम सौंफ और मिश्री, यदि कोई डायबिटिक है तो इसमें मिश्री का प्रयोग ना करे, खाली सौंफ ले ले। हम एक चम्मच सौंफ और थोड़ी सी मिश्री धागे वाली मुंह में डालकर चबा के खाएं तो हमको सब पाचन क्रिया ठीक हो जाती है, पित्त नहीं बनता और हमको बहुत लाभ मिलने लगता है। और कभी-कभी आप देखेंगे कि हमारे पेट में बहुत अफारा आ जाए तो जो मैंने उपरोक्त प्रयोग बताया आपके पास नहीं है तो कुछ नहीं करना, रसोई में जाना, एक चम्मच अजवाइन हल्की सी भून लें, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा हींग मिला करके हम गर्म पानी के साथ सेवन करें तो हमको बहुत तेजी से पाचन क्रिया में सुधार होता है, पेट दर्द में सुधार होता है। आप इनमें से जो प्रयोग कर सकते हैं जरूर करें, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलने लगेगा। और जो पहला प्रयोग मैंने बताया, हर व्यक्ति को साल में एक बार एक महीना अपने शरीर के ऊपर लगाते हुए उस प्रयोग को करें तो हमारी बॉडी पूर्ण रूपेण डिटॉक्स हो जाएगी और हमारा कुछ भी नहीं लगेगा। दोस्तों, हम आपको नित नई जानकारियां देते रहते हैं। हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए हमारा YouTube चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। साथ में दूसरे social media Facebook page, Instagram, Twitter और LinkedIn, जो कि Adarsh Ayurvedic Pharmacy के नाम से, उनको भी जरूर फॉलो करें और सब्सक्राइब कराएं। धन्यवाद।